So good evening class, कैसे हैं आप लोग? यस, हम लोग लाइव हो गए हैं। तो good evening class, good evening, good evening, good evening. हम लोग लाइव हो गए हैं, शाम को सात बजा है और शाम को सात बजते ही आपके बीच में मैं अवेलेबल हो गया हूँ दोस्तों। ठीक है, हेमंत सभी को नमस्ते भैया, जितने भी लर्नर्स मेरे क्लास में इस समय अवेलेबल हैं, है ना। आज का जो सेशन होगा वो बहुत ही शानदार होने वाला है, क्योंकि इसमें मिडिवल हिस्ट्री के क्वेश्चंस, मॉडर्न के क्वेश्चंस एंड पॉलिटी के क्वेश्चंस आज मिक्स है। मैंने तीन सेक्शन उठाए हैं आज, मेडिवल, मॉडर्न और आपका स्टैटिक जीके और आपका पॉलिटी। तो let's begin with session, है ना, let's begin this session. Any नमस्ते भैया, सभी लर्नर्स को नमस्ते, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। एक बार लिंक को शेयर कर दो फिर, क्योंकि सेशन को शुरू करने वाले हैं। सबसे पहली बात यह है कि मेरा नाम Chanchal Agarwal है दोस्तों, और मैं Unacademy के टीटी कैटेगरी में पढ़ाता हूं और मैं पढ़ाता हूं SST. क्या डिस्कस करता हूं? SST. SST का मतलब होता है जहां पे मैं आपका history, geography and polity and civics देखता हूं। दूसरी बात यह है कि आप जानते हो कि CTET कैटेगरी में जो प्राइस लिस्ट है वो काफी कम हो गई है। ये आपकी प्राइस है, है ना। आप बाकी इस प्राइस पे आप जो है रेफरल कोड CHANCHALLIVE लगा के आप इसमें कमी कर सकते हो, क्योंकि CTET, UPTET और जितनी भी स्टेट एग्जाम्स के आपके टेट एग्जाम्स होते हैं उसमें कवर करते हैं एक ही Subscription में, राइट। और रेफरल कोड कौन सा इस्तेमाल करना है? CHANCHALLIVE, टेन परसेंट तक फीस कम हो जाएगी। ब्रजेश मेरे भाई नमस्ते, खुशबू, हेमंत, सभी दोस्तों को नमस्ते। दो मिनट के अंदर हम सेशन स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। दूसरी बात यह है कि जो बच्चे जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं SuperTET की, DSSSB, KVS और एपीएस की, उनकी प्राइस लिस्ट ये है, ठीक है। और बाकी आप रेफरल कोड इस्तेमाल कर सकते हैं CHANCHALLIVE, और साथ ही साथ आप कॉइन का इस्तेमाल करके इसमें फीस कम कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, आपको क्लास के साथ साथ आपको मॉक टेस्ट बिल्कुल फ्री मिलता है, इसके लिए आपको चार्ज पे करना नहीं है। और देख लीजिए केवीएस का भी बैचेस चल रहे हैं इस समय। प्रिया झा भैया अभी तक नमस्ते भैया, प्रिया बेटा केवीएस, केवीएस के बैचेस चल रहे हैं, मध्य प्रदेश के बैचेस चल रहे हैं, बहुत सारे बैचेस चल रहे हैं। आप इन बैचेस को फटाफट जाके ज्वाइन करिए। केवीएस है, एपीएस है, उसके बाद में UPTET के बैचेस हैं, ठीक है। हाँ जी, ये देखिए सारे बैचेस हैं, इन सारे बैचेस को फटाफट जाके ENROL कीजिए और ढेर सारे बैचेस आपकी कैटेगरी में हम लोग पब्लिश करते रहते हैं, आप उसको ज्वाइन क्या कर लिया करिए। दूसरी बात यह है कि ये मेरी प्रोफाइल है, अगर आपने कभी देखी होगी, this is my profile Chanchal Agarwal, है ना। आप इस प्रोफाइल को क्या करिए, प्लीज फॉलो कर लीजिए, do follow this profile, है ना।
और मेरे जितने भी Unacademy पे Special Classes होते हैं, देखिए देखिए हैं क्या Special Classes, आप Special Classes पे आके मुझसे सवाल पूछ सकते हो, क्योंकि वहां पे रेज हैंड का ऑप्शन होता है। आप रेज हैंड के ऑप्शन के माध्यम से आप मुझसे सवाल पूछ सकते हो। और अगर आपको Special Classes को अनलॉक करना है तो यहाँ पे एक रेफरल कोड है Chanchal Agarwal या फिर Chanchal live, Chanchal live referral code का इस्तेमाल करके मेरे Special Classes को आप अनलॉक कर सकते हो, ठीक है। ये बात जरूर ध्यान रखिएगा। तो अब चलते हैं अपने प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न क्या है बोर्ड के ऊपर, स्क्रीन के ऊपर ये रहा दोस्तों, है ना। चलिए, अभिषेक राजपूत, अर्चना, शहजा, शहजाद जिया, उसके बाद में पूजा, आकर्ष तिवारी, मेरे भाई, सभी लोगों को नमस्ते। मेडिवल हिस्ट्री के, मॉडर्न हिस्ट्री के, पॉलिटी के बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं। अब मुझे बताइएगा, एक क्वेश्चन मुझे बताइएगा, बहुत ही सिंपल सा मैंने क्वेश्चन रखा है आपके लिए, अगर आपको याद होगी मेरी स्टोरीज। एक बात बताइएगा, जला गयासुद्दीन बलबन, कभी आपसे सवाल पूछा जाए कि बलबन का पूरा नाम क्या है तो गयासुद्दीन बलबन है। बलबन ने अपने आप को कुलीन, कुलीन मतलब होता है नोबल, है ना, एक अमीर वर्ग, एक अमीर आदमी साबित करने के लिए उसने शाहनामा, ईरान का इतिहास है शाहनामा, है ना, शाहनामा के वर्णित किस प्रसिद्ध तुर्की योद्धा वंशज के होने का दावा किया है। इसने क्या कहा था, बलबन ने क्या कहा था कि मेरा संबंध ईरान के किस वंश के साथ में है, अफराशियाब के साथ में है, अमीर हमजा के साथ में है, तैमूर के साथ में है, इनमें से किसी के साथ में नहीं है। फटाफट बताइएगा दोस्तों। रिचा नमस्ते, उसके बाद सांची नमस्ते भैया। फटाफट लिंक को शेयर करिए सारे लर्नर्स, है ना, लिंक को शेयर करिए फटाफट आप लोग। बलबन ने अपने आप को कुलीन साबित करने के लिए अपना संबंध किसके साथ जोड़ा था, फटाफट बताइए। आपको मैंने स्टोरी बताई थी कि बलबन, चूंकि बलबन एक गुलाम था, है ना, बलबन क्या था, बलबन गुलाम था, तो बलबन ने अपने गुलामी के दाग को धोने के लिए उसने कहा कि मैं कोई गुलाम नहीं हूं, बल्कि मैं तो फारस के प्रसिद्ध, मैं तो फारस के प्रसिद्ध अफराशियाब वंश का रहने वाला हूं। और यह बात साबित करने के लिए उसने ईरानी परंपराओं को, ईरानी त्यौहार को अपने दरबार में शुरू किया था। याद करिए, मैंने बताया था आप लोगों को दोस्तों, ठीक है। चलिए, नमस्ते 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 सभी दोस्तों को नमस्ते, गुड इवनिंग भैया। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आप जानते हो कि दिल्ली सल्तनत का वो पहला सुल्तान बताइए, दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान बताइए जिसने दक्षिण भारत पर आक्रमण किया, ठीक है। दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान जिसने दक्षिण भारत पर आक्रमण किया और दक्षिण भारत पर अटैक करने के बाद देवगिरी, जिसको दौलताबाद के नाम से भी जानते हैं, देवगिरी के शासक, देवगिरी के शासक रामचंद्र देव को परास्त किया था। कल ही मैंने क्वेश्चन करवाया था आपको, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, उसके बाद में मोहम्मद बिन तुगलक या इल्तुतमिश। अगर आपको कहानी याद होगी दोस्तों तो मैंने बताया था कि दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान जिसने दक्षिण के ऊपर आक्रमण किया। प्रतिभा, अच्छा Pratibha, okay okay Pratibha, okay okay Pratibha, Pratibha, Neha, education plex, अपना टाइम आएगा। सभी दोस्तों को नमस्ते। फटाफट बताइए दोस्तों क्या जवाब होगा।
एंड प्लीज सेशन को लाइक करते हुए चलिएगा, जितने भी लर्नर्स बैठे हैं लाइक करते हुए चलिएगा। जवाब क्या होगा? जवाब होना है अलाउद्दीन खिलजी। मैंने बताया था कि अलाउद्दीन खिलजी पहला शासक था, अलाउद्दीन खिलजी पहला शासक था जिसने दक्षिण भारत पर अटैक किया, और दक्षिण भारत पर अटैक करने के बाद उसने देवगिरी के, देवगिरी के यादव वंश के शासक रामचंद्र देव को बुरी तरीके से परास्त किया था। याद करिए, मैंने पूरी कहानी सुनाई थी। नम्रता, उपासना, सभी दोस्तों को नमस्ते भैया। अगला सवाल देखते हैं उपासना कि मुझे बताइएगा दीवाने वकूफ, एक क्वेश्चन है कि दीवाने वकूफ, प्लीज नोट डाउन करते हुए चलिएगा। दीवाने वकूफ जिस जो किससे संबंधित है, जो आपके राजकीय व्यय से संबंधित है। कभी आपसे पूछ ले कि दीवाने वकूफ का संबंध किसके साथ में है, तो दीवाने वकूफ का संबंध जो है वो राजकीय व्यय के साथ में। तो मुझे बताइए कि दीवाने वकूफ को किसने स्टार्ट किया था? अलाउद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, इल्तुतमिश। संध्या नमस्ते भैया, संध्या, नम्रता सभी को नमस्ते। जितने भी लर्नर्स मेरे क्लास में बैठे हैं प्लीज आप नोट डाउन करते हुए चलिएगा। डिपार्टमेंट भी याद करिएगा कि दीवाने वकूफ के स्टार्ट, दीवाने वकूफ किससे संबंधित है, वो आपके राजकीय व्यय से संबंधित है, राइट। और दूसरी बात यह है, दूसरी बात है कि स्टार्ट किसने किया, तो स्टार्टेड बाय, स्टार्टेड बाय थ्री का क्या होगा, बी, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। किसने स्टार्ट किया था? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। आप जानते होंगे जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के बारे में कि जलालुद्दीन फिरोज खिलजी खिलजी वंश का फाउंडर है। कर-, कभी आप सवाल पूछा जाए कि who was the founder of Khilji dynasty, तो ध्यान रखिएगा जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। मेरे मालिक। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या कह रहा है कि अलाउद्दीन खिलजी, दोस्ती देखिए सारे दोस्तों, जितेंद्र मेरे भाई, टीच एसी सभी को नमस्ते भैया, है ना। मुझे बताइए मेरे भाई कि अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी का मूल नाम क्या है? ये भी सवाल एग्जाम में आया हुआ है कि अलाउद्दीन खिलजी का असली नाम बताइए। अबू रहमान है, इमाउद्दीन रेहान है, अली गुरसाश्प है, इनमें से कोई भी नहीं। फटाफट बताइएगा प्यारे दोस्तों कि अलाउद्दीन खिलजी का असली नाम क्या है दोस्तों, फटाफट बताइएगा। देखिए अगर अलाउद्दीन खिलजी के प्यारे दोस्तों, रेखा, अनुराग दोस्तों मेरे भाई नमस्ते। अलाउद्दीन खिलजी की बात की जाए तो अलाउद्दीन खिलजी का असली नाम क्या है? अली गुरसाश्प। प्लीज नोट डाउन कर लीजिएगा, कई बार सवाल पूछा गया है कि अली अलाउद्दीन खिलजी का असली नाम क्या है? अलाउद्दीन खिलजी का असली नाम है अली गुरसाश्प। दूसरी बात, अलाउद्दीन खिलजी की बात की जाए तो अलाउद्दीन खिलजी की फेमस पॉलिसी कौन सी है? मार्केट कंट्रोल सिस्टम, है ना। मार्केट कंट्रोल सिस्टम इसका बहुत ही फेमस है। दूसरी बात, दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान जिसने जनता के ऊपर, है ना, खास खेती बाड़ी करने वाले लोगों के ऊपर 50% तक टैक्स लगाया था, है ना। दोआब के क्षेत्र में कर की वृद्धि कितनी की थी? 60% तक की थी। किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने।
अच्छा, विंध्या पांडे मेरे भाई नमस्ते, ब्रजभूषण पांडे जी नमस्ते। जितने भी लर्नर्स मेरे क्लास में जुड़ रहे हैं सभी को नमस्कार। मैं मेडिवल हिस्ट्री के क्वेश्चंस करवा रहा हूं दोस्तों, ठीक है। चलिए एक बात बताइएगा, दिल्ली का वो पहला सुल्तान, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे भाई, दिल्ली का वो पहला सुल्तान, दिल्ली का वो पहला सुल्तान जिसने नहर निर्माण का कार्य करवाया था, वो है गयासुद्दीन तुगलक, वो है फिरोज शाह तुगलक, वो है मोहम्मद बिन तुगलक, वो है बलबन। मुझे फटाफट बताइए दोस्तों। हाँ, मार्केट कंट्रोल सिस्टम और 50%। मनीष भाई नमस्ते सर, कितने क्वेश्चन हो गए हैं भाई? ये पांचवा क्वेश्चन चल रहा है शिल्पी, पांचवा क्वेश्चन चल रहा है बहन शिल्पी, पांचवा क्वेश्चन चल रहा है। फटाफट जवाब दीजिएगा, जवाब दीजिएगा कि दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान जिसने नहर निर्माण का कार्य किया है वो कौन है? आप जान रखिएगा ये है आपका गयासुद्दीन तुगलक। गयासुद्दीन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक दिल्ली सल्तनत का पहला शासक है जिसने क्या किया, जिसने नहरों का निर्माण करवाया। अब एक बात बताइए, अगर नहरों का निर्माण होगा तो क्या राजा को फायदा होगा? यस, क्योंकि अच्छा एक बात बताइए, नहरों का निर्माण होगा तो खेती बाड़ी अच्छी होगी? यस। अगर खेती बाड़ी अच्छी होगी तो किसानों की इनकम भी ज्यादा होगी? यस। किसानों की इनकम ज्यादा होगी तो क्या वो टैक्स अच्छे से दे पाएंगे? यस। अगर टैक्स अच्छा मिलेगा तो क्या गयासुद्दीन तुगलक का शासनकाल मजबूत नहीं होगा? इसी बात को दिमाग में रखते हुए गयासुद्दीन तुगलक ने पहली बार दिल्ली सल्तनत में नहरों का निर्माण किया। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि दिल्ली सल्तनत में सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा नहरें किसने बनवाई हैं, तो सबसे ज्यादा नहरें बनवाई हैं किसने? FST ने, फिरोज शाह तुगलक ने। ये बात नोट कर लीजिएगा। शिल्पी बेटा तुम्हारे कमेंट नहीं दिख रहे हैं, है ना? तुम्हारा कमेंट जवाब मैंने दो दो तीन तीन बार दिया है कि आपका पांचवा क्वेश्चन चल रहा है शिल्पी। शुभ संध्या भैया, हेलो निखिल, रोशनी, सभी को नमस्ते भैया। ठीक है, चलो अगला सवाल देखते हैं प्यारे दोस्तों। एक बात बताइए, किस सुल्तान ने, दिल्ली के किस सुल्तान ने, दिल्ली के किस सुल्तान ने 24 कर को समाप्त किया था और केवल 4 कर को ही लगाया है, जो कि इस्लाम में जिनका जिक्र है, जजिया, ज़कात, खुम्स, खुराज। मुझे बताइएगा, जजिया, ज़कात, खुम्स, खराज नाम के केवल 4 कर लगाए थे, बाकी रेस्ट 24 कर को समाप्त किया था। ये काम किया है गयासुद्दीन तुगलक ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने, फिरोज शाह तुगलक ने, या इनमें से किसी ने काम नहीं किया है? फटाफट बताइए दोस्तों। मनीषा, मानसी तिवारी मेरी बहन नमस्ते नमस्ते नमस्ते, गुड इवनिंग भैया। फटाफट बताइएगा कि दिल्ली सल्तनत का वो सुल्तान जिसने 24 कष्टदायक करों को समाप्त किया था और केवल 4 करों को इंपोज किया है, है ना, उनका नाम क्या है? उनका नाम है जजिया, ज़कात, खुम्स, खराज।
जजिया, ज़कात, खुम्स, खराज, केवल चार टैक्स को इंपोज किया था, रेस्ट उसने बंद कर दिए थे। और वो कौन था? वो था आपका, वो था आपका कौन? एफएसटी। याद करिए मैंने बताया था एफएसटी। एफएसटी एक इस्लामिक व्यक्ति था। एफएसटी क्या था? एक इस्लामिक व्यक्ति था, इस्लाम को बहुत कट्टरता के साथ फॉलो करता था। इसीलिए चूंकि इस्लाम में केवल चार प्रकार के कर का जिक्र है, जजिया, ज़कात, खुम्स, खराज, इसीलिए चार प्रकार के कर लगाए। रेस्ट जितने भी कर थे उसने क्या किए थे? एबॉलिश कर दिए थे। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या कह रहा है? कृष्णदेव राय, केडीआर, कभी नाम सुना होगा आपने कृष्णदेव राय का, केडीआर का। कृष्णदेव राय किस वंश, किस डायनेस्टी, किस साम्राज्य का है? तो विजयनगर। ध्यान रखिए कि कृष्णदेव राय जो है, कृष्णदेव राय जो है विजयनगर का महान शासक है। और कृष्णदेव राय किस डायनेस्टी का है? तो ये भी याद रखिएगा कि तुलुव डायनेस्टी का है। याद है ना, ये तुलुव डायनेस्टी का है कृष्णदेव राय। तो मुझे बताइए केडीआर कृष्णदेव राय ने किसके साथ में, किसके साथ में मैत्रीपूर्ण संबंध, मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित करने की कोशिश की है? वो है फ्रेंच, वो है ब्रिटिश, वो है पुर्तगाली, वो है आपके डच मींस हॉलैंड। क्या हो गया? अच्छा, पढ़ के अच्छा लग रहा है आप लोगों को जो मैं बातें बता रहा हूं। कृष्णदेव राय जो कि विजयनगर के महान शासक थे, जिन्होंने जो है तुलुव वंश के बिलोंग करते हैं, तो उन्हीं के बारे में सवाल है कि केडीआर ने किससे दोस्ती की थी? केडीआर ने दोस्ती की थी लतिका, किससे दोस्ती की बेटा? पुर्तगालियों से। क्योंकि आप जानते हो कि केडीआर का जो शासनकाल है वो 1509 से लेकर 29 तक है, और ये वही समय है, ये वही समय है जब भारत में कौन आ रहे हैं? भारत में पोर्तुगीज आ चुके हैं। यस, क्योंकि भारत में पोर्तुगीज आ चुके थे, क्योंकि भारत में पोर्तुगीज आ चुके थे, इसीलिए कृष्णदेव राय की दोस्ती किससे हो रही थी? कृष्णदेव राय की दोस्ती पोर्तुगीज से ज्यादा हो रही थी। ठीक है, हाँ जी, ये बात जरूर ध्यान रखिएगा। श्रेया गोस्वामी भैया नमस्ते, नमस्ते, जितने भी लर्नर्स जुड़ रहे हो सभी को नमस्ते भैया, है ना। क्वेश्चन देखिएगा अगला, मुझे बताइए विजयनगर साम्राज्य किस नदी किनारे पर स्थित है? फटाफट बताइएगा, विजयनगर साम्राज्य किस नदी किनारे स्थित है? कावेरी, कृष्णा, बाणगंगा, उसके बाद तुंगभद्रा, है ना। अच्छा, मैं पूजा मैं कोशिश करूंगा कि मैं इकोनॉमी के क्वेश्चन भी करवा दूं बहन, लेकिन मेरा सब्जेक्ट नहीं है ना, तो मैं उससे बचता हूं। मेरा subject Indian history and polity है, तो मैं उसी पर फोकस ज्यादा करता हूं बहन। ठीक है, हिमाद्री नमस्ते भैया, है ना। एक बार बताइएगा क्या जवाब होगा कि विजयनगर साम्राज्य जो है वो तुंगभद्रा नदी किनारे पर स्थित है। नोट डाउन कर लीजिएगा कि विजयनगर साम्राज्य जो है वो तुंगभद्रा नदी के किनारे, तुंगभद्रा नदी किनारे स्थित है। दूसरी बात, विजयनगर की बात की जाए तो विजयनगर साम्राज्य पर चार डायनेस्टीज ने रूल किया है। कितनी? चार डायनेस्टीज ने। याद कैसे रहेगा? सस्ता, सस्ता मतलब क्या होता है बेटा? सस्ता मतलब होता है संगम।
विजयनगर पर शासन करने वाला पहला वंश संगम वंश, दूसरा वंश सालुव, सालुव, सालुव के बाद में कौन है बेटा? तुलुव। तुलुव वंश के महान शासक कौन हुए थे? केडीआर, कृष्णदेव राय। और कृष्णदेव राय की दोस्ती किससे हुई थी? पोर्तुगीज से हुई थी। दूसरी बात, दूसरी बात, कृष्णदेव राय के दरबार में कौन रहते हैं? कृष्णदेव राय के दरबार में रहते हैं अष्ट प्रधान, ठीक है, अष्ट, सॉरी प्रधान नहीं है, अष्ट दिग्गज, माफ कीजिएगा, अष्ट दिग्गज हैं, ध्यान रखिएगा। कौन रहते थे? अष्ट दिग्गज रहते थे। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? और अंतिम वंश कौन सा है? अंतिम आपका अराविदु वंश है, याद रखिएगा अराविदु वंश। जो मैं बातें बताते जा रहा हूं एग्जाम में एज इट इज पूछ लिया जाता है, ठीक है। चलिए, ब्रिटिशर्स की दोस्ती जहांगीर के साथ में है, ब्रिटिशर्स की दोस्ती जहांगीर के साथ में दोस्तों, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, बहमनी राज्य की राजधानी क्या थी? आप जानते हो कि जिस जिस समय विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हो रही थी उसी समय बहमनी राज्य की स्थापना हो रही थी। बहमनी साम्राज्य की राजधानी क्या थी? गुलबर्गा थी, बीजापुर थी, बेलगांव थी, रायचूर थी। फटाफट बताइएगा दोस्तों। मेरे मालिक अनुराग बघेल मेरे भाई नमस्ते, पंकज राय हर हर महादेव भैया, उसके बाद दीप्ति, उसके बाद में और कौन बच्चा है, और है संगीता सोरेन, उसके बाद में गुड इवनिंग भैया, है ना, सभी दोस्तों को गुड इवनिंग। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं मेरे भाई। आप बहमनी राज्य की बात करें तो बहमनी राज्य की राजधानी क्या थी? गुलबर्गा। क्या थी? गुलबर्गा। अगर बहमनी राज्य की बात की जाए तो बहमनी राज्य की स्थापना कब होती है? 1347 में होती है। कब होती है? 1347 में। और इसकी स्थापना की थी अहमद अलाउद्दीन, नोट कर लीजिएगा, प्लीज नोट डाउन कर लीजिएगा कि अलाउद्दीन, अलाउद्दीन बहमन शाह ने, अलाउद्दीन बहमन शाह ने, अलाउद्दीन बहमन शाह ने बहमनी साम्राज्य की स्थापना की है। बहमन से बना है बहमनी। दूसरी बात, अलाउद्दीन बहमन शाह को हम क्या कहते हैं? अलाउद्दीन हसन शाह को, अलाउद्दीन हसन बहमन शाह को हम हसन गंगू भी कहते हैं, क्योंकि, क्योंकि अलाउद्दीन हसन बहमन शाह को गंगू नाम के ब्राह्मण ने पाला था, इसीलिए इसको अलाउद्दीन हसन बहमन शाह को हसन गंगू के नाम से जानते हैं। और 1347 में बहमनी साम्राज्य की स्थापना हुई है। देन एक, एक बात और कि बहमनी साम्राज्य की जब स्थापना हो रही है उस समय दिल्ली का सुल्तान कौन था? एमबीटी, मोहम्मद बिन तुगलक। और डायनेस्टी कौन सी थी? तुगलक डायनेस्टी थी। जितनी बातें बता रहा हूं एग्जाम में एज इट इज पूछ लेगा आपसे, ठीक है। प्लीज सेशन को अगर लाइक कर देंगे, आपको अच्छा लगे तो प्लीज मेरे सेशन को लाइक कर, कर, कर दिया करिए, प्लीज डू सपोर्ट, लाइक कर दीजिएगा, है ना। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा क्योंकि हम पूरी एफर्ट डालते हैं कि आपको बेस्ट कंटेंट हम दें, है ना। मैं तो बहुत मेहनत करता हूं, ठीक है, अपने काम कंटेंट को लेकर। मुझे बताइएगा कि विजयनगर साम्राज्य जिसकी स्थापना 1336 में हरिहर बुक्का ने की थी, उस विजयनगर साम्राज्य की बात की जाए तो विजयनगर साम्राज्य के अवशेष हमें आज हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? बीजापुर में, गोलकुंडा में, हम्पी में या बड़ौदा में हमें कहाँ देखने को मिलते हैं दोस्तों? तो क्या सही है? मतलब निखिल क्या कह रहे हो बेटा?
पिछले प्रश्न का, पिछले प्रश्न का आंसर क्या होगा मैं बता रहा हूं आपको। देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा हम्पी। देखिए विजयनगर के महान, विजयनगर के महान साम्राज्य के अवशेष हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? हम्पी में। हम्पी कहाँ है? हम्पी पड़ता है कर्नाटका में, और हम्पी को यूनेस्को के, यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल भी किया गया है। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। देखिए एक बात बताइएगा कि विजयनगर साम्राज्य की राजधानी क्या थी? गुलबर्गा। वो एक गुलबर्गा, गुलबर्गा होगी। एक बात बताइए, औरंगजेब है ना, औरंगजेब, औरंगजेब की बात की जाए तो औरंगजेब कौन सा वाद्य यंत्र, कौन सा वाद्य यंत्र बजाने में एक्सपर्ट था? ठीक है, वो है आपका सितार है, वीणा है, पखवज है, या इनमें से कोई नहीं है। हेमंत मैं कोशिश करूंगा बेटा मैं आपको दे दूं। ठीक है, निखिल भाई इसका ए होगा, विजय आ बहमनी की गुलबर्गा राजधानी गुलबर्गा। ठीक है, एक बात बताइएगा कि औरंगजेब ने किस वाद्य यंत्र की स्थापित, किस वाद्य यंत्र को बजाने में एक्सपर्ट था? तो ध्यान रखिएगा क्या जवाब होगा, जवाब होने वाला है ग्यारह का सी, वीणा। औरंगजेब जो है वीणा को बजाने में एक्सपर्ट था। दूसरी बात, औरंगजेब के शासनकाल में संगीत के ऊपर सबसे ज्यादा किताबें लिखी गई हैं। ध्यान रखिएगा कि औरंगजेब के शासनकाल में संगीत के ऊपर सबसे ज्यादा बुक्स लिखी गई हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? वो कौन सा प्रसिद्ध जैन आचार्य है, है ना, वो कौन सा प्रसिद्ध जैन धर्म का आचार्य है, जैन धर्म का आचार्य है जिनको अकबर ने, जिनको अकबर ने बहुत ज्यादा सम्मानित किया था? वो है चंद्रप्रभा सूरी, हरि विजय सूरी, पुष्पदंत या फिर यशोभद्र। हाँ, प्रतिबंध भी लगाया था, ये बात बिल्कुल सही, प्रतिबंध भी लगाया था। तो मुझे बताइएगा कि हरि विजय सु-, मैं आंसर ही बोल दिया सर, टॉपिक के साथ कुछ क्वेश्चन भी पढ़ाते हैं यहाँ पर। हाँ ठीक है, जवाब क्या होगा? हरि विजय सूरी। नोट कर लीजिएगा, क्योंकि आप जानते हो कि क्या अकबर एक लिबरल इंसान था, क्या अकबर एक लिबरल इंसान था, क्या अकबर कहीं ना कहीं सेकुलरिज्म के करीब काफी करीब नजर आता है, इसीलिए सभी धर्मों के महंतों को, सभी धर्मों के महंतों को ये काफी सम्मान देता है, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, पारसी हो, जैन हो, बुद्ध हो, ईसाई हो, सिख हो, सभी को सम्मान देता है अकबर। ठीक है, चलिए मुंह से निकल गया, बोलने की आदत है ना, वो टप्पर टप्पर बोलने की आदत है, तो वो आंसर मुंह से निकल गया। एक बात बताइएगा कि अकबर के आ, मुगल बादशाह जहांगीर, जहांगीर की बात की जाए, जहांगीर का असली नाम क्या है? जहांगीर का असली नाम है सलीम। मुझे बताइएगा कि जहांगीर के दरबार में कौन कौन से चित्रकार थे?
अब्दुल समद, अबुल हसन, अका रियाज या पीर सैयद। बड़ा खतरनाक क्वेश्चन, नहीं भाई ये, ये तो नहीं आता होगा। एक दो, दो तीन, तीन चार, चार एक। भाई इसके लिए तो मैं जानता हूं कि आधे निपट जाओगे, आधे नहीं जान पाओगे, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है खतरनाक है, आज कुछ तूफानी करते हैं, ये सवाल है। मुझे बताइए सवाल दोस्तों, मुझे बताइएगा कि ये जहांगीर के चित्रकार की अगर बात की जाए तो आंसर क्या होगा? आंसर होने वाला है आपका ये, आंसर होने वाला है ये कि टू और थ्री जो है, टू और थ्री जो है इसका राइट आंसर होगा। ये आपके जहांगीर के दरबार में थे, दैट इज बी, बी इसका राइट आंसर होगा। अगर आपसे पूछा जाए कि, आपसे कभी पूछा जाए कि चित्रकला का, है ना, चित्रकला का, चित्रकला का स्वर्णकाल, देखिए दो सवाल समझ लीजिए। चित्रकला का स्वर्णकाल, चित्रकला का स्वर्णकाल किसको बोलोगे? तो चित्रकला का जो स्वर्णकाल है, गोल्डन पीरियड है, वो जहांगीर का शासनकाल है। दूसरी बात, मुगल एरा में, मुगल शासनकाल में चित्रकला की शुरुआत किसके शासनकाल में होती है? चित्रकला की शुरुआत होती है मुगल बादशाह हुमायूं के शासनकाल में। स्टार्टिंग पूछे तो हुमायूं बोलोगे, अगर सबसे ज्यादा डेवलपमेंट देखने को मिलता है तो जहांगीर बोलोगे, ठीक है। कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन का पता नहीं, सॉल्यूशन आपके सामने है मेरे भाई। एक बात बताइएगा दोस्तों, एक बात बताइएगा दोस्तों, राजकुमारी ये एमपी टेट के लिए नहीं है, एमपी टेट के लिए है भी, और एमपी टेट से ज्यादा ये यूपी टेट पे फोकस किया गया है। यूपी टेट है, रीट है, सी टेट है, DSSSB पे ज्यादा फोकस किया है भाई, ठीक है। एक सवाल बताइएगा दोस्तों, आप जानते हो कि लंदन में, आप जानते हो कि लंदन में, लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का फॉर्मेशन हुआ था। जिस समय लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी बन रही थी उस समय भारत के मुगल सम्राट कौन थे? उस समय भारत के मुगल सम्राट अकबर थे, जहांगीर थे, शाहजहां थे या औरंगजेब थे? फटाफट बताइएगा दोस्तों। लंदन में जिस समय ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हो रहा था, है ना, उस समय भारत के मुगल बादशाह भारत में कौन थे? अगर आपको पता होना चाहिए। हाँ, सुपर टेट भी कवर कर रहे हैं सक्सेस, हम लोग सुपर टेट भी कवर कर रहे हैं क्योंकि सारे क्वेश्चन सुपर टेट में भी आएंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। सुपर टेट ये जूनियर वाले में, प्राइमरी में मॉडर्न आता है, मॉडर्न अभी आ रहा है रास्ते में, मॉडर्न वो भी आ रहा है। तो ध्यान रखिएगा कि पंद्रह सौ निन्यानवे में, पंद्रह सौ निन्यानवे में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का फॉर्मेशन हुआ था, और जब पंद्रह सौ निन्यानवे में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का फॉर्मेशन होता है तो उस समय भारत के मुगल बादशाह कौन है? जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर हैं। लेकिन जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ आठ में, सोलह सौ आठ में गुजरात के सूरत के बंदरगाह पे उतरती है, उस समय भारत के मुगल बादशाह कौन थे दोस्तों? जहांगीर थे। दैट इज, समझ में आ गया। जो अगर स्थापना के समय पूछे तो अकबर है, और जहांगीर जब पहुंच, भारत में पहुंचते तो जहांगीर हो जाएगा।
देखो इसका आंसर क्या है, जहांगीर के बारे में मैंने बताया था कि अगर पूछा जाए कि चित्रकारी का स्वर्ण काल तो जहांगीर होगा। अगर पूछा जाए कि चित्रकारी की स्टार्टिंग किस शासनकाल में होती है तो मुगल काल में चित्रकारी की स्टार्टिंग होती है हुमायूं के शासनकाल में, ठीक है। सारिका भैया नमस्ते। चलिए मेरे मालिक अगला सवाल देखते हैं। एक बात बताइएगा कि मुगल बादशाह शाहजहां है ना, मुगल बादशाह शाहजहां की अगर बात की जाए तो मुगल बादशाह शाहजहां के शासनकाल में कौन से यूरोपीय यात्री भारत आया था, है ना। मुगल बादशाह शाहजहां के शासनकाल में कौन सा यूरोपीय भारत आया था? हॉकिंस आया था, थॉमस रो आया था, मॉन्सरेट आया था या फिर पीटर मुंडी आया था? जवाब दीजिएगा आराम से, मैं आप प्लीज टेक your time और मुझे जवाब दीजिएगा, मैं बैठा हुआ हूं कि शाहजहां के शासनकाल में कौन सा यूरोपीय भारत आया था। मालिक प्रभात मेरे भाई, गुड इवनिंग। देखिए अगर शाहजहां की अगर बात की जाए प्यारे दोस्तों, शाहजहां की अगर बात की जाए तो शाहजहां के शासनकाल में कौन आया था? पीटर मुंडी। बताया था ना कि पीटर अपनी मुंडी के साथ आया था, पीटर जो है अपनी खोपड़ी के साथ आया था, मुंडी के साथ। तो पीटर मुंडी जो है, पीटर मुंडी जो है वो शाहजहां के शासनकाल में आया है। और ये जो कैप्टन हॉकिंस है, कैप्टन हॉकिंस हैं और थॉमस रो हैं, ये दोनों आए हैं जहांगीर के दरबार में। और मेरे ख्याल से ये जो मॉन्सरेट साहब हैं ये आए हैं जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के शासनकाल में, ठीक है। ये बात जरूर ध्यान रखिएगा, ये चारों जो हैं अलग-अलग शासनकाल में आ रहे हैं, ठीक है। हाँ, अपनी मुंडी के साथ में आए तो पीटर मुंडी बोलेंगे, बहुत सही। अगला सवाल देखिए क्या कि अकबर ने क्या स्टार्ट किया था? आप जानते हो जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर ने, गीत कहाँ है तुम्हारा? अकबर आ गया गीत, देखो अकबर ने क्या स्टार्ट किया? अकबर ने स्टार्ट किया दीन इलाही। अब मुझे बताइए कि अकबर ने दीन इलाही कब स्टार्ट किया है? पंद्रह सत्तर, अठहत्तर, इक्यासी या बयासी? सर्वधर्म संभाव है ना, यूनिवर्सल ब्रदरहुड की संभावना पर आधारित है दीन इलाही। दीन इलाही की अगर बात की जाए है ना, कोई बात नहीं नम्रता, तुम एफर्ट तो डालो बहन, जो मैं बातें बोलता जा रहा हूँ कम से कम क्वेश्चन तो सुनोगी। जब तुम क्वेश्चन सही सुनोगी, राइट आंसर सुनोगी मेरे मुंह से, तो आप एग्जामिनेशन हॉल में सही करने की संभावना बढ़ जाएगी बहन, ठीक है। चलिए एक बात देखिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? दीन इलाही की स्टार्टिंग कब होती है? पंद्रह सौ बयासी में होती है। कब होती है दोस्तों? पंद्रह सौ बयासी, ठीक है, पंद्रह सौ बयासी में स्टार्ट होता है, पंद्रह सौ बयासी राइट आंसर होगा, ठीक है। हाँ वही बात है कि जो अकबर का विरोध किसने किया था? बदायूनी ने किया था। बदायूनी एक कट्टर इंसान था, अकबर काफी लीनिएंट इंसान था, तो इस बात से बदायूं काफी चिढ़ थी। एक बात बताइएगा कि जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर की अगर बात की जाए तो जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के दरबार में, जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के दरबार में कौन सा चित्रकार हमें देखने को नहीं मिलता है? कौन सा चित्रकार हमें देखने को नहीं मिलता है? दशवंत नहीं मिलते हैं, अब्दुल समद नहीं मिलते हैं, कल्याण दास नहीं मिलते हैं, बसावन नहीं मिलते हैं। One of the most important question है दोस्तों, one of the most important question है दोस्तों।
हाँ स्वीटी, मेरी क्लास बेटा डेली इस टाइम पे होगी, आप मुझे दो दिन और फॉलो कर सकते हो, सेवन पी एम से लेकर एट पी एम तक। कल भी क्लास होगी, कल भी क्लास होगी और परसों भी क्लास होगी। सेवन से लेकर एट पी एम तक कल भी क्लास होगी और परसों भी क्लास होगी, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा प्यारे दोस्तों, अकबर के दरबार में कौन सा चित्रकार नहीं था? तो ध्यान रखिएगा प्यारे दोस्तों, ध्यान रखिएगा, सी कल्याण दास नहीं थे। कल्याण दास जो हैं इनके दरबार में नहीं थे, जबकि दसवंत, दसवंत अब्दुल समद, दसवंत अब्दुल समद और बसावन, ये तो अकबर के फेमस, ये तो अकबर के फेमस चित्रकार हैं, कोर्टियर चित्रकार हैं। नोट कर लीजिएगा, दसवंत का नाम, अब्दुल समद का नाम, बसावन का नाम इतनी बार एग्जामिनर ने पूछा है कि अकबर के चित्रकार कौन थे, तो दसवंत हैं, अब्दुल समद हैं, बसावन साहब हैं। क्या इतनी बात समझ में आ गई है? कल्याण दास के बारे में मैंने पढ़ा बहुत कम है, इनके बारे में मैंने बहुत कम पढ़ा है, मैं जानकारी मुझे नहीं है, लेकिन दसवंत के बारे में मैंने पढ़ा है, बसावन के बारे में पढ़ा। दसवंत, दसवंत शायद वही थे जिन्होंने सुसाइड कर लिया था बाद में, क्योंकि इनका मेंटल हेल्थ सही नहीं था। अब्दुल समद हुमायूं के समय में दोस्ती हुई थी, मुगल बादशाह हुमायूं से दोस्ती हुई थी, जब ये हुमायूं हिंदुस्तान से बाहर गए थे, भगा दिए गए थे, तब दोस्ती हुई थी अब्दुल समद से। अगला क्वेश्चन देखिएगा, मुझे बताइए, मुझे बताइए कि बाबर ने, मुझे बताइएगा कि बाबर ने पहली बार, बाबर ने पहली बार बादशाह की पदवी, बाबर ने पहली बार बादशाह की पदवी कहां पे ली थी? फरगना में ली थी, काबुल में ली थी, दिल्ली में ली थी या समरकंद में ली थी? फटाफट बताइएगा कि बाबर ने बादशाह की उपाधि कहां पे ली थी? फरगना, काबुल, दिल्ली या समरकंद? ध्यान रखिएगा कि अगर बाबर की बात की जाए तो मैंने बताया था कि बाबर, बाबर 1504 में जब अपने घर को छोड़ के या अपने घर से जब भगा दिया गया तो जान बचा के ये काबुल आया था। याद करिए, मैंने कितनी बार बताया है कि जब बाबर को अपने घर से निकाला गया, फरगना से निकाला गया, तो फरगना से निकालने के बाद ये काबुल में आ गया था। और काबुल में आने के बाद इसने कहा कि जो पैर मैंने, जो पाद का मतलब होता है पैर, जो पैर मैंने काबुल में रख दिया है उसको कोई हटा नहीं सकता, इसीलिए काबुल में रहते हुए इसने बादशाह की उपाधि ली और यही बादशाह वर्ड बाद में बिगड़ते बिगड़ते क्या बन गया, बादशाह बन गया। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? एक बात बताइएगा, आपने कभी नाम सुना है नूरजहां का? हाँ सर, नूरजहां का नाम सुना हुआ है। नूरजहां का सीना कोई बता सकता है? कमेंट्स, कमेंट सेक्शन में बताइए कि नूरजहां का रियल नेम, मुझे नहीं पता, प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइए, मेरी हेल्प कीजिए। Real name of Noorjahan. Noorjahan की अगर बात की जाए तो नूरजहां के गुट का सदस्य नहीं था। कौन सदस्य नहीं था? जहांगीर नहीं थे, गयास बेग नहीं थे, असफ खान नहीं थे या खुर्रम नहीं थे।
अच्छा मेहरुनिसा ना, फरगना से बाबर भगाया गया था, फरगना से बाबर भगा दिया गया था। ध्यान रखिएगा नूरजहां का रियल नेम क्या है? मेहरू, मेहरू निसा, ठीक है। एक बात और ध्यान रखिएगा, नौसिन अंजुम गुड इवनिंग भैया। एक बात बताइएगा, नूरजहां किसकी पत्नी है? नूरजहां पत्नी है जहांगीर की। अब मुझे ये बताइएगा कि नूरजहां ने दरबार में जब अपना बढ़ा बढ़ा लिया, मतलब प्रभाव बढ़ा लिया, तो नूरजहां ने क्या किया था? अपना गुट बना लिया था, ग्रुप बना लिया था। तो मुझे बताइए कि कौन उस ग्रुप का मेंबर नहीं था? जहांगीर नहीं था, मिर्जा ग्यास बेग नहीं थे, असफ खान नहीं थे, या फिर खुर्रम नहीं थे? मेरे मालिक, ध्यान रखिएगा कि नूरजहां की अगर बात की जाए तो नूरजहां के गुट का सदस्य कौन नहीं था? तो ध्यान रखिएगा कि जो जहांगीर है, ठीक है, हाँ मैं समझ गया, मैं अंजुम समझ गया बेटा, मैं समझ गया, ठीक है। कौन नहीं था? तो जहांगीर नहीं थे। पता है नूरजहां के पिता का नाम क्या है? मिर्जा ग्यास बेग। नूरजहां के भाई का नाम क्या है? असफ खान। और ये खुर्रम कोई और नहीं बल्कि खुर्रम कोई और नहीं बल्कि शाहजहां है। ध्यान रखिएगा, यही खुर्रम आगे जाके क्या बनेगा? यही खुर्रम आगे जाके बनेगा मुगल बादशाह शाहजहां। इसीलिए पहले खुर्रम सपोर्ट में था, बाद में नूरजहां के बहुत बड़ा विरोधी हो गया था खुर्रम, लेकिन जहांगीर इस ग्रुप में शामिल नहीं था दोस्तों, ठीक है। बताया तो मैंने कि नूरजहां के पिता का नाम मिर्जा ग्यास बेग, नूरजहां के भाई का नाम असफ खान, ठीक है। उसके बाद में खुर्रम जहांगीर का बेटा था और यही खुर्रम आगे जाके क्या बनेगा? शाहजहां बनेगा, ठीक है। जहांगीर इस नूरजहां के गुट में शामिल नहीं थे, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। अकबर बताइएगा कि अकबर के दरबार में टोडरमल थे, याद है कि अकबर के दरबारी थे, अकबर के नौरत्न थे टोडरमल, जिन्होंने आइन ए दहसाला जैसी व्यवस्था की शुरुआत की थी। अब मुझे बताइए कि अकबर के जो दरबारी नौरत्न टोडरमल हैं ये क्या थे? ये संस्कृत के मंत्री थे, ये शिक्षा मंत्री थे, ये स्टाफ प्रमुख थे, या फिर ये फाइनेंस मिनिस्टर थे? फरगना से फरगना से बाबर को निकाल दिया गया था, फरगना से बाबर को निकाल दिया गया था। और फरगना से जब बाबर को निकाल दिया गया तो बाबर अपनी जान बचा के अफगानिस्तान के काबुल में आ गए थे और काबुल में आकर उन्होंने पादशाह की उपाधि ली थी और यही पादशाह बाद में बिगड़ते बिगड़ते क्या बना? बादशाह बना था। अगला देखिए जवाब क्या होगा। जवाब होने वाला है कि अकबर के जो दरबारी हैं टोडरमल, टोडरमल के टोडरमल क्या है? टोडरमल जो है वो आपके फाइनेंस मिनिस्टर हैं। ये क्या है? फाइनेंस मिनिस्टर हैं, ठीक है। ये पैसा संभालते थे, है ना। ये कहते थे बेटा तुम अकबर खर्चा मत किया करो, बोला काहे ना खर्चा करें। एक बात बताइए, छत्रपति शिवाजी महाराज <clears throat> वीर शिवाजी, छत्रपति शिवाजी महाराज वीर शिवाजी, वीर शिवाजी के प्रशासन में क्या था वर्ड पेशवा? आप मुझे बताइए कि छत्रपति शिवाजी के प्रशासन में जो वर्ड इस्तेमाल होता है पेशवा, आप क्या समझते हो पेशवा क्या है? ये धार्मिक मामलों के मंत्री थे, ये डिफेंस मिनिस्टर हुआ करते थे, ये प्रधानमंत्री थे, या ये आपके न्याय मंत्री थे? मुझे बताइएगा कि छत्रपति शिवाजी महाराज के प्रशासन में वर्ड इस्तेमाल होता है पेशवा, ईरान भागा था, ईरान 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 भाग गया था नेहा, ठीक है। छत्रपति शिवाजी महाराज की अगर बात की जाए तो छत्रपति शिवाजी महाराज के प्रशासन में जो पेशवा थे, पेशवा कौन थे? पेशवा का मतलब होता है प्रधानमंत्री, P for Peshwa, P for प्रधानमंत्री, ठीक है, याद रखिएगा। एक बात बताइए, शिवाजी ने शिवाजी ने छत्रपति शिवाजी ने छत्रपति शिवाजी महाराज ने अपने प्रशासन को इफेक्टिव तरीके से चलाने के लिए, कमेंट सेक्शन में आइए, छत्रपति शिवाजी महाराज ने अपने प्रशासन को इफेक्टिव तरीके से रूल करने के लिए क्या बनाया था? मुझे बताइए कि छत्रपति शिवाजी महाराज ने अपने एडमिनिस्ट्रेशन को सही तरीके से रन करने के लिए क्या बनाया था? तो ध्यान रखिएगा, छत्रपति शिवाजी महाराज ने अपने प्रशासन को सुचारू रूप से चलाने के लिए क्या बनाया था? अष्ट अष्ट प्रधान, आठ लोगों की टीम बनाई थी, आठ लोगों की टीम बनाई थी, ठीक है, जिसको लीड कौन कर रहे थे? पेशवा। पेशवा कौन है? ये शिवाजी के प्रधानमंत्री हुआ करते थे, पेशवा, ठीक है। चलिए, हाँ बिल्कुल एनी, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा। पानीपत का तीसरा युद्ध, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, ठीक है। कभी आपसे पूछा जाए कि थर्ड बैटल ऑफ पानीपत कब हुआ है, तो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुआ है 1761 में हुआ है। थर्ड बैटल ऑफ पानीपत की बात की जाए तो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत किसके बीच में हुआ था? ये हुआ था पेशवा बाजीराव द्वितीय और अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली, ऑप्शन बी बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, ऑप्शन सी अकबर और हेमू के बीच में, ऑप्शन डी औरंगजेब और तैमूर के बीच में। बैटरी ओवर हो गई है, बैटरी ओवर हो गई है यार आज तो, ठीक है। दूसरी बात, सेशन को आप प्लीज लाइक कर दीजिएगा, प्लीज टू सपोर्ट करिएगा, लाइक कर दीजिएगा। कल भी आपकी सेशन जो होगा वो 8 पीएम 7 पीएम से लेकर 8 पीएम तक होगा। तीसरी बात यह है कि अगर आपको UP TET, MP TET, super TET, KVS की तैयारी करनी है, Unacademy पे कोई भी Subscription लेना है तो यूज करिए CHANCHALLIVE। चंचल मेरा नाम है और चूंकि आप मुझसे लाइव क्लास पढ़ते हो तो क्या रेफरल कोड इस्तेमाल करोगे? CHANCHALLIVE, एक साथ लिखना, ठीक है। एक बात और ध्यान रखिएगा कि पेशवा बाजीराव द्वितीय है ना, जिसे हम नाना साहब के नाम से भी जानते हैं, पेशवा बाजीराव द्वितीय जिन्हें हम क्या कहते हैं, जिन्हें हम नाना साहब के नाम से भी जानते हैं, नाना साहेब, हाँ नाना साहेब, यही है नाना साहेब, ठीक है। नाना साहेब दो हैं, नाना साहेब दो हैं, एक अंतिम वाले हैं और एक ये भी हैं। तो पेशवा बाजीराव द्वितीय है, बालाजी बाजीराव, गलत है, क्वेश्चन गलत है, क्वेश्चन गलत है, <clears throat> माफ कीजिएगा, क्वेश्चन गलत है, गलत लिखा हुआ है, सही कीजिए इसको। ये बाजीराव द्वितीय नहीं है, ये बाजीराव द्वितीय नहीं है, ये बालाजी बाजीराव है, बालाजी बाजीराव। हम्म, बालाजी बाजीराव को हम नाना साहब के नाम से जानते हैं और इनका संघर्ष हुआ था अहमद शाह अब्दाली से। नाम गलत मिस, ये नाम गलत टाइपिंग हुई है, ठीक है, ये इट मिस टाइपिंग हुई है। इस टाइपिंग हमारे महोदय हैं, टाइपिस्ट महोदय, हमारे टाइपिस्ट महोदय कभी कभी क्या करते हैं, हाँ उनके पास काम ज़्यादा होता है तो टाइपिंग कर रहे होते हैं, वो भी, वो भी पढ़े लिखे हैं, वो भी तैयारी कर रहे हैं एग्जाम की, तो टाइपिंग करते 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 खट करना इधर वाला था, कर उधर देते हैं। तो ये हमारे टाइपिस्ट महोदय की गलती है। वो प्रभु खतरनाक आदमी है, वो सस्ता नशा का कहता है चंचल सर काम करना शुरू, ऐसे काम करता है वो आदमी। चलो कहा बताएं, आंसर तो ए, ए होगा, आंसर ए होगा, ठीक है। खतरनाक आदमी है। अगला बताइएगा, एक बात बताइए, छत्रपति शिवाजी महाराज अपने जीवन में, छत्रपति शिवाजी महाराज अपने जीवन में सबसे ज्यादा किससे प्रभावित थे? मीराबाई से प्रभावित थे, बेगम हजरत महल से प्रभावित थे, अपनी माँ जीजाबाई से प्रभावित थे, या चांद बीवी से प्रभावित थे? ठीक है, फटाफट बताइएगा दोस्तों, अरे मेरे मालिक, कि छत्रपति शिवाजी महाराज अपने जीवन में सबसे ज्यादा प्रभावित किससे थे? मीराबाई कहने वाले लोग, भाई मीराबाई कहां से आ गई? मीराबाई से प्रभावित नहीं थे, अपनी माँ, इनकी माँ, अरे भाई माँ से ज्यादा प्रभावित कौन कर सकता है? इनकी माँ, इनकी मदर जीजाबाई से ही बहुत ज्यादा प्रभावित थे, ठीक है, अपनी मदर जीजाबाई से, ठीक है। हाँ जी, अगला सवाल देखिएगा, एक बात बताइएगा कि क्या अंग्रेज लुटेरे थे? हाँ सर, अंग्रेज व्यापारी के रूप में लुटेरे थे। अंग्रेजों ने लूटा भारत को, या भारत में अंग्रेजों की लूट, भारत में अंग्रेजों की लूट किस महत्वपूर्ण घटना के बाद शुरू हो गई? क्या आपको मैंने कहानियां सुनाई हैं? क्या मैंने कहानियां सुनाई है कि किस घटना के बाद भारत में अंग्रेजों ने लूटना शुरू कर दिया? किस घटना के बाद अंग्रेज जाते थे नवाब के पास, कहते थे कि दो लाख रुपए दे दो, मैंने तुम्हें नवाब बनाया है, दो लाख रुपए दे दो, हैं हम ब्रश करने जा रहे हैं, हम शेविंग करवाएंगे, तीन लाख रुपए दे दो आज। याद करो कहानी, वो किस घटना के बाद हुई थी? After battle of Plassey, Plassey के बाद हुआ था, बक्सर के बाद हुआ था, कंपनी को भारत में व्यापार करने की अनुमति मिलने के पश्चात हुआ था, ये अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट के बाद हुआ था। याद करिए, याद करिए फटाफट आप लोग कि भारत में अंग्रेजों की लूट की शुरुआत होती कहां से? तो मैंने बताया था आपको तेईस, आपको मैंने बताया था कि तेईस जून, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को बैटल ऑफ प्लासी होता है।
बंगाल में है प्लासी का मैदान, भागीरथी नदी के किनारे। और इसी युद्ध में जब सिराजुद्दौला की, जो बंगाल के नवाब थे सिराजुद्दौला, बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला की धोखे से हत्या की जाती है और मीर जाफर को अंग्रेज नवाब बना देते हैं, तो नवाब मीर जाफर को बोलते हैं कि देखो नवाब, मैंने तुम्हें नवाब बनाया है, आज मुझे दो लाख रुपए दे दो, ठीक है, आज मुझे जो है शॉपिंग करने ले जाना है घर वालों को, आज तीन लाख रुपए दे दो, अभी मुझे शेविंग करवानी है इरफान हबीब में, है ना, तो मुझे आज पांच लाख रुपए दे दो। तो उसी घटना के बाद अंग्रेजों ने हिंदुस्तान को लूटने की शुरुआत कर दी थी, उनके हाथ में लॉटरी निकल आई थी, ठीक है। चलिए मेरे मालिक, एक बात बताइए, ब्रिटिशर्स की अगर बात की जाए, अगर ब्रिटिशर्स की बात की जाए तो ब्रिटिश काल में, ब्रिटिश काल में, ब्रिटिश काल में भारत में निम्नलिखित में से किस भू राजस्व व्यवस्था को नहीं अपनाया? देखिए, ब्रिटिशर्स ने भारत में तमाम प्रकार की व्यवस्थाओं को अपनाया ताकि लोगों से लगान की वसूल की जा सके। अब सवाल क्या पूछ रहा है कि लोगों ने, अंग्रेजों ने किस प्रकार की व्यवस्था को भारत में शुरुआत नहीं किया था? स्थायी बंदोबस्त, रैयतवाड़ी, महालवाड़ी या आइन ए दहसाला, ठीक है। आभा नमस्ते भैया, बताइए पच्चीस का क्या होगा? नम्रता बेटा भी पूजा हमको जानकारी नहीं बहन। जवाब क्या होगा? जवाब होने वाला है डी। डी इसका राइट आंसर होगा, क्योंकि आइन ए दहसाला, आइन ए दहसाला स्टार्टेड बाय, आइन ए दहसाला started by Mughal emperor, Mughal बादशाह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर। जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर ने स्टार्ट किया था आइन ए दहसाला। कब स्टार्ट किया? पंद्रह सौ अस्सी में। किसने स्टार्ट किया था? फाइनेंस मिनिस्टर टोडर मल ने, याद है। और ये जो रेस्ट तीन पॉलिसीज हैं, पहली कौन सी है? स्थायी बंदोबस्त, जिसको हम जमींदारी व्यवस्था के नाम से भी जानते हैं। दूसरी है रैयतवाड़ी और तीसरी है महालवाड़ी। और मैंने कई बार यूट्यूब सेशन समझाया कि इन तीनों का आपस में रिलेशन है, क्योंकि अंग्रेज क्या कर रहे थे, अंग्रेज भारत में चेक एंड, अंग्रेज भारत में ट्रायल एंड एरर पे काम कर रहे थे। पता है आपको एक कंसेप्ट? अंग्रेज भारत में जिस इकोनॉमिक सिस्टम को अपना रहे थे लगान वसूल करने के लिए, उसे बोलते हैं ट्रायल एंड एरर। प्रयास करो और सीखो, प्रयास करो और सीखो, प्रयास करो, गलती करो और सीखो। क्योंकि जो समस्याएं जमींदारी स्थायी बंदोबस्त में निकल कर आई उसका समाधान था रैयतवाड़ी, और रैयतवाड़ी में जो समस्याएं निकल कर आई उसका समाधान था महालवाड़ी। तो ये क्या था? Trial and error process. देखिए कितने अंग्रेज चालाक थे कि एक गलती कुछ कुछ सुधार के दूसरी फिर अच्छा किया, मतलब वो बहुत होशियार लोग थे, तभी वो भारत जैसे इतने विशाल काय देश से वो लगान की वसूली कर पाए थे। ठीक है सर, ज्यादा एक्सप्लेन कर देते हैं।
एक्सप्लेन तो कर देते हैं लेकिन मेरी बैंड बज जाती है, है ना। जो आपको बातें बता रहे हैं आप लोगों को मन में छप जानी चाहिए, है ना। बट ये है कि मेरा गला भी कहता है कि भाई अपना ही गला है। हे मेरे मालिक, भाई दो मिनट को गला दर्द होने लगा है मेरा। एक बात बताइए, भारत में पहली बार, भारत में पहली बार रेलवे लाइन, भारत में पहली बार रेलवे लाइन किसने बिछवाई थी, किसके शासनकाल में बिछवाई थी? William Bentinck, Roger Smith, Lord Dalhousie या वॉरेन हेस्टिंग? मेरे मालिक यार पूरा थक गए, पूरी बैटरी ओवर हो गई है। डलहौजी होगा, ठीक है। भारत में जो प्रथम बार रेलवे लाइन बिछी है वो डलहौजी शासनकाल में। कहां से? बॉम्बे से थाने, बॉम्बे टू थाने। मेरे मालिक कब? अच्छा एक बात बताइएगा, क्या अंग्रेज भारत को लूटे हैं? क्या अंग्रेजों ने भारत को लूटा है? यस, लुटेरे थे अंग्रेज। अंग्रेज लुटेरों ने हिंदुस्तान को बहुत लूटा है। और इस बात को पहली बार ऑफिशियली बताया किसने? इस बात को पहली बार ऑफिशियल बताया था किसने? जब उन्होंने कंसेप्ट दिया ड्रेन ऑफ वेल्थ का, संपत्ति के अपवहन का। ड्रेन ऑफ वेल्थ का मतलब होता है पैसे का जो बहाव है वो हिंदुस्तान से लंदन जा रहा है। ये बात बताने वाले कौन थे? पहले इंसान जिन्होंने बताया कि अंग्रेज हिंदुस्तान को किस प्रकार से और किन किन तरीकों से लूटते हैं, वो पहले आदमी कौन थे? वो थे गोपाल कृष्ण गोखले, वो थे दादा भाई नौरोजी, वो थे सुरेंद्र नाथ बनर्जी और वो थे लाला लाजपत राय। इन चारों में से एक ऐसा आदमी है जिसने बताया पहली बार कि अंग्रेज हिंदुस्तान को लूट रहे हैं। मुझे बताइए इसका आंसर क्या होगा, और उस किताब का नाम भी बताइएगा, उस किताब का नाम बताइएगा जहां पे उन्होंने इस बात को बताया है। आंसर क्या होगा? आंसर होने वाला दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी ने अपनी पुस्तक un British rule in India, ठीक है, un British rule in India नामक किताब में उन्होंने बताया था कि कैसे अंग्रेज भारत के पैसे को लूट कर हिंदुस्तान के बाहर लेकर जाते हैं। इसको बोलते हैं ड्रेन ऑफ वेल्थ या फिर धन का निष्कासन, कि कैसे भारत की संपदा को अंग्रेज लूटते हैं और लूटने के बाद हिंदुस्तान से इसको अंग्रेज लेकर लंदन लेके जाते हैं। ठीक है, इतनी बात समझ में आ रही है।
लगता है बाल कटवाने पड़ेंगे हमको। हाँ देखो, हाँ बाल देखो कहाँ से कहाँ पहुंच गए। अच्छा एक बात बताइएगा, अंग्रेजी अंग्रेजी शासन का प्रभाव, जब अंग्रेजों ने हिंदुस्तान पर शासन किया तो उसका सबसे बुरा इंपैक्ट किस पे पड़ा? अंग्रेजों ने जब हिंदुस्तान पर रूल करना शुरू किया तो उसका सबसे ज्यादा इफेक्ट किसके ऊपर पड़ा, जिसको आज हम लोग झेल रहे हैं? आर्थिक, राजनैतिक, धार्मिक या मनोवैज्ञानिक? राधा सैनी भैया नमस्ते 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 नमस्ते। देखिए अंग्रेजों की अगर बात की जाए तो अंग्रेजों का सबसे बुरा इंपैक्ट किस पे पड़ा? अंग्रेजों का सबसे बुरा इंपैक्ट पड़ा था किसके ऊपर? इकोनॉमी के ऊपर, क्योंकि अंग्रेजों ने हमारी पूरी इकोनॉमी को ध्वस्त करके रख दिया। हमारी पूरी इकोनॉमी, हमारा पूरा फाइनेंशियल स्ट्रक्चर, हमारा पूरा का पूरा बेसिक स्ट्रक्चर, पूरा का पूरा व्यापार, सबको चौपट कर दिया। इसीलिए 1950 के बाद में हमें उस व्यवस्था को उभारने में बहुत ज्यादा समय लगा। ठीक है, ये बात जरूर ध्यान रखिएगा। अगला सवाल देखते हैं, आनंद मठ के लेखक कौन है? मुझे बताइएगा कि आनंद मठ, आनंद मठ जो कि सत्रह सौ अठारह सौ बयासी में लिखी गई है, अठारह सौ बयासी में लिखी गई है, इसी में प्रसिद्ध गाना है वंदे मातरम। आनंद मठ लिखी लिखी गई है रविन्द्रनाथ टैगोर, बंकिम चंद्र चटर्जी, सरोजिनी नायडू या अरविंदो घोष। फटाफट बताइएगा दोस्तों। देखो अगर हम आनंद मठ की बात करें तो Anand Math was written by Anand Math was written by Bankim Chandra Chatterjee. Bankim Chatterjee ने क्या लिखा था ये किताब आनंद मठ। आनंद मठ किस पे आधारित है? तो आनंद मठ आधारित है आपके सन्यासी विद्रोह के ऊपर। सन्यासी विद्रोह की अगर बात की जाए, सन्यासी विद्रोह कहाँ पे हुआ था? सन्यासी विद्रोह हुआ था बंगाल में हुआ था, और ये अंग्रेजों के खिलाफ पहला भारत में विद्रोह है। कभी सवाल पूछ लिया जाए कि अंग्रेजों का भारत में आ, अंग्रेजों के विरुद्ध भारत में पहला विद्रोह किसका हुआ है? वो बंगाल में सन्यासी विद्रोह हुआ है। ठीक है, और उसी पे किताब आधारित है आनंद मठ, जो कि अठारह सौ बयासी में बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय साहब ने लिखी थी। और इसी किताब में एक फेमस सॉन्ग है, इसी किताब में एक फेमस सॉन्ग है, उसका नाम है वंदे मातरम। कौन सा गाना है? वंदे मातरम। और वंदे मातरम सॉन्ग, वंदे मातरम सॉन्ग पहली बार पॉपुलर कब हुआ था? तो वंदे मातरम सॉन्ग पॉपुलर हुआ है 1905। 1905 में जब पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ, 1905 में जब पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ और पार्टीशन ऑफ बंगाल के अगेंस्ट, पार्टीशन ऑफ बंगाल के अगेंस्ट जब भारत में स्वदेशी आंदोलन और बंग भंग आंदोलन चला, तो उस स्वदेशी आंदोलन के दौरान वंदे मातरम सॉन्ग जो है वो काफी ज्यादा पॉपुलैरिटी हासिल करता है। ठीक है, एक बात बताइएगा, भूदान भूदान आंदोलन किसका है? भूदान आंदोलन किसका है? तो भूदान आंदोलन है महात्मा गांधी का, जयप्रकाश नारायण का, विनोबा भावे का या राम मनोहर लोहिया का। फटाफट बताइए दोस्तों, फटाफट बताइए दोस्तों कि भूदान आंदोलन किसका है। तो भूदान आंदोलन किसका नजर आता है? तो भूदान आंदोलन नजर आता है विनोबा भावे का, स्टार्टेड बाय विनोबा भावे। आपको याद होगा विनोबा भावे कौन है? विनोबा भावे वो व्यक्ति थे जिन्होंने 1940 में जब गांधी जी ने स्टार्ट किया था इंडिविजुअल सत्याग्रह, तो इंडिविजुअल सत्याग्रह जब गांधी ने स्टार्ट किया था तो ये पहले सत्याग्रही थे विनोबा भावे, जिन्होंने बाद में भूदा, भूदान आंदोलन शुरू किया था। अच्छा एक बात बताइए, लाइफ डिवाइन किताब किसकी है? ये मुझे नहीं पता है। अगला सवाल देखिएगा, एक बात बताइएगा कि बंगाल में गठित, बंगाल में बनने वाली एशियाटिक सोसाइटी, इसका नाम है एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल। क्या नाम है? Asiatic Society, Asiatic Society of Bengal. Asiatic Society of Bengal जो कि सत्रह सौ चौरासी में निर्मित होती है कलकत्ता में, इसको स्टार्ट किया किसने था? वॉरेन हेस्टिंग ने, विलियम जोन्स ने, हार्ट मैकेंजी ने, जेम्स प्रिंसेप ने। देखिए अगर बात करें, हम बात करें एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, अगर हम बात करें एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, तो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की अगर बात की जाए तो सत्रह सौ चौरासी में इसको स्टार्ट किसने किया? इसको स्टार्ट किया था सर विलियम जोन्स ने। सर विलियम जोन्स की अगर बात की जाए तो सर विलियम जोन्स जो है उस समय कलकत्ता के सुप्रीम कोर्ट में, कलकत्ता के सुप्रीम कोर्ट में एक असिस्टेंट जज या जूनियर जज के हैसियत से काम करने के लिए आए थे, लेकिन चूंकि इन्हें भारत की इतिहास को जानने में काफ़ी रुचि थी, इसी का परिणाम तक कलकत्ता में रहते हुए इन्होंने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की। अगर सवाल पूछ लें, अगर सवाल पूछ लें कि जब विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की उस समय, उस समय, उस समय गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन था? तो उस समय गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल था वॉरेन हेस्टिंग। कौन था? वॉरेन हेस्टिंग। ठीक है, हाँ छुटकी बेटा नमस्ते नमस्ते नमस्ते। ठीक है, एक बात और ध्यान रखिएगा कि कल भी सेशन चलेगा सेवन से लेकर एट पी एम तक। ठीक है, एफर्ट डालने फर्जी लग रहा है।
बेटा चौवन लोग लाइव हैं अब इस समय, चौवन लोग लाइव हैं, वैसे तो अभी एटी पर एटी लोग लाइव थे। एक मिनट को थक गया हूँ यार। एक बात बताइए, आप जानते हो अप्रैल 1930, ये इतिहास की बहुत इंपॉर्टेंट अप्रैल है। 6 अप्रैल, 6 अप्रैल 1930, 6 अप्रैल 1930 को नमक कानून तोड़ा गया था। 6 अप्रैल 1930 को नमक कानून तोड़ा था। किसने तोड़ा था? गांधी जी ने। कहाँ तोड़ा था? गांधी जी ने नमक कानून तोड़ा था गुजरात में, जगह है दांडी, ठीक है। जब 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी ने गुजरात के दांडी में नमक कानून को तोड़ा, तो नमक कानून को तोड़ने के साथ ही क्या शुरू हुआ भारत में? नमक कानून को तोड़ने के साथ शुरू हुआ भारत में सविनय अवज्ञा आंदोलन या सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, राइट। क्या शुरू हुआ? सविनय अवज्ञा आंदोलन। सविनय अवज्ञा आंदोलन की अगर बात की जाए प्यारे दोस्तों, तो सविनय अवज्ञा आंदोलन को तंजौर के तट पर, तंजौर कहाँ पड़ता है? तंजौर पड़ता है आपके तमिलनाडु में। तंजौर कहाँ पड़ता है? तमिलनाडु में। तंजौर के तट पर किसने चलाया? चिदम्बरम पिल्ले, सी राजगोपालाचारी, के कामराज या एनी बेसेंट? नहीं, हाँ बेटा डेली शाम अभी चलेगा, दो दिन और चलेगा मेरा सेशन, शाम को सात बजे से लेकर आठ बजे तक। सुबह मेरी क्लासेस चल रही हैं, शाम को सात बजे से लेकर आठ बजे तक चलती हैं। एक घंटे में जितने भी क्वेश्चन हो पाते हैं वो मैक्सिमम क्वेश्चन मैं करवाने की कोशिश करता हूँ। देखिए जवाब क्या होगा? जवाब होने वाला है प्यारे दोस्तों चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को, जिसको हम नमक सत्याग्रह के नाम से भी जानते हैं, है ना, सामान्यतः, है ना, उस उन्होंने क्या किया था, तंजौर के तट पे इसको लीड किया था, ठीक है। क्या कह रही हो शिवेशिका? बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है मुझे। अच्छा एक बात बताइएगा, किसी को पता है? ये नया क्वेश्चन है, बिल्कुल नया क्वेश्चन दिया है मैंने आपको। महात्मा गांधी जी की बात की जाए तो महात्मा गांधी जी ने, महात्मा गांधी जी ने भारत में, महात्मा गांधी जी ने भारत में अपना पहला जन भाषण कहाँ दिया था? पता है किसी को? गांधी जी ने अपना पहला जन भाषण कहाँ दिया था? बंबई में दिया था, लखनऊ में दिया था, चंपारण में दिया था या बनारस में दिया था? मीनाक्षी गुड इवनिंग भैया। मीनाक्षी छह मिनट क्लास अभी और चलेगा। देखिए अगर हम बात करेंगे तो गांधी जी का जो पहला जन भाषण है, अंजलि बेटा सी नहीं होगा, सी इसका रॉन्ग आंसर है। गांधी जी ने भारत में अपना जो पहला जन भाषण है, देखिए यहाँ पे आंदोलन नहीं बोला है, जन भाषण बोलना, जन भाषण का मतलब होता है जनता को संबोधित करना, है ना। तो जवाब क्या होगा? जवाब होगा डी, बनारस। आप जानते हो बीएचयू बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की जब स्थापना हो रही थी 1916 में, तो कहा जाता है कि बीएचयू की स्थापना के समय गांधी जी भी अवेलेबल थे और बीएचयू की स्थापना के वक्त गांधी जी ने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में जनता को पहली बार क्या किया था? जनता को भारत में पहली बार संबोधित किया था। तो जवाब क्या होगा? डी। समझ में आ गया? 1916 में जब पहली बार उन्होंने जनता को संबोधित किया। इन चारों में से किसने, इन चारों में से किसने एक वर्ड इस्तेमाल किया सत्याग्रह? इन चारों में से किसने वर्ड इस्तेमाल किया सत्याग्रह? ये वर्ड इस्तेमाल किया हरीलाल ने, महात्मा गांधी जी ने, रामदास जी ने या मणिलाल मणिलाल दास जी ने। 1916, 1916 में, 1916, 1916 में निम्नलिखित में से किसने सत्याग्रह शब्द को जोड़ा है? तो ध्यान रखिएगा कि जो आपके महात्मा गांधी जी हैं, महात्मा गांधी जी जो हैं, महात्मा गांधी जी ने इस सत्याग्रह वर्ड को जोड़ा है। सत्याग्रह, सत्य से आग्रह करना, ठीक है। चलो इतनी बात याद रखिएगा। और ये पता है आपको गांधी जी के तीनों बच्चे हैं ये। गांधी जी के बेटे का नाम क्या है? हरीलाल, रामलाल, रामदास, हरीलाल, रामदास, मणिलाल। कैसे याद रहेगा? हरीलाल, मनीलाल, रामदास, हरीलाल, मनीलाल, रामदास, हरीलाल, मनीलाल, रामदास, ठीक है। चलिए थोड़ा सा पता नहीं कैसे थक गए हम। एक बात और देखिएगा, आप जानते हो गांधी जी को, आप जानते हो गांधी जी के बारे में एक छोटी सी बात है कि दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी को, दक्षिण अफ्रीका में जब दक्षिण गांधी जी दक्षिण अफ्रीका गए थे ना 1893 में, 1893 में गांधी जी भारत से दक्षिण अफ्रीका गए थे। जब वो दक्षिण अफ्रीका गए थे तो दक्षिण अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन पे, किस रेलवे स्टेशन पर उन्हें फेंक दिया गया था? हाँ, ट्रेन से फेंक दिया गया था। मैंने कई बार वर्ड इस्तेमाल किया, ट्रेन से फेंका गया, ट्रेन से फेंक दिया गया था। वो था जोहानसबर्ग, वो था पीटर मोहसिबर्ग, वो था आपका डरबन, वो था प्रिटोरिया। प्लीज याद रखिएगा, आपको सेवन पी एम से लेकर एट पी एम तक आना है और मैं अपनी पूरी ताकत, पूरी क्षमता लगा दूंगा, है ना, क्योंकि अगर आप अपना प्रीशियस टाइम देते हो तो उसका बेनिफिट आपको जरूर मिलेगा। यहाँ नहीं मिलेगा, एग्जामिनेशन हॉल के अंदर जरूर मिलेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जवाब क्या होगा? पीटर मोहसिबर्ग, क्योंकि एक बार की बात है कि जब गांधी जी जो हैं डरबन से कहाँ जा रहे थे? डरबन से प्रिटोरिया जा रहे थे, तो रास्ते में पीटर मोहसिबर्ग नामक जगह पे अंग्रेजों से बहस हो गई।
क्योंकि ये काले थे, ये इंडियन थे और उस समय इंडियंस को फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट में ट्रैवल करने की इजाज़त तो थी नहीं। और इसी का परिणाम था, इसी का परिणाम था, इसी का परिणाम था कि गांधी जी को बहस के दौरान ट्रेन रोका गया और पीटर मोहसेबर्ग नामक रेलवे स्टेशन पे इनको धक्के मार के बाहर निकाल दिया गया। उस घटना के बाद कहा जाता है कि उस घटना के बाद गांधी जी को एहसास हुआ कि दक्षिण अफ्रीका में काले गोरे का भेद बहुत ज़्यादा है दोस्तों, और इसी का परिणाम था गांधी जी उस दिन क्या बनते हैं, महात्मा गांधी के फॉर्म में कन्वर्ट होते हैं, दुनिया को एक नया रास्ता दिखाते हैं। ठीक है, जवाब क्या होगा? पीटर्सबर्ग, है ना, याद रखिएगा। अब एक बात और ध्यान रखिएगा, सेशन को आपने बहुत सपोर्ट किया है तो प्लीज़ अब सेशन को लाइक कर दीजिए, क्योंकि अब चलने का वक्त हो गया है। चलने से पहले आपको कुछ बातें बताना चाहता हूं कि आप देखिए, एक बात देखिएगा कि क्या आपको प्रोफाइल दिख रही है Chanchal Agarwal? प्लीज़ अगर आपको प्रोफाइल दिख रही है Chanchal Agarwal, please do follow. आप मेरी प्रोफाइल को जाके फॉलो कर लीजिएगा। कल रात में कल शाम को सात बजे से लेकर आठ बजे तक फिर मिलेंगे उसी ऊर्जा के साथ में। और ध्यान रखिएगा, अगर आपको मेरे Special Classes ज्वाइन करना है, क्योंकि मेरे ढेर सारे Special Classes चल रहे हैं, तो स्पेशल क्लास को आप ज्वाइन कर सकते हो। और ज्वाइन करने के लिए आपको केवल अनलॉक करने के लिए किसी भी रेफरल, किसी भी स्पेशल क्लास को अनलॉक करने के लिए आपको एक रेफरल कोड चाहिए होता है, तो आप रेफरल कोड इस्तेमाल कर लीजिएगा। हाँ जी, आप जा सकते हैं, क्लास ओवर हो गया है, ठीक है। आपको रेफरल कोड कौन सा इस्तेमाल करना है? Chanchal live. Chanchal live referral code कर, कर इस्तेमाल करके आप किसी भी क्लास को अनलॉक कर सकते हैं, Chanchal Live. दूसरी बात यह है कि आज से शाम को 10 बजे से 10 बजे से नया बैच शुरू हो रहा है। ध्यान रखिएगा, 10 बजे से मेरा प्लस पे नया बैच शुरू हो रहा है। आज का सेशन मेरा ओवर हो रहा है। सारे लर्नर्स कल शाम को 7 बजे से लेकर 8 बजे तक आएंगे। बाकी जिन्हें एडमिशन लेना है तो ध्यान रखिएगा, मेरा बैच शुरू हो रहा है दोस्तों आज से, ठीक है। 10 बजे से मेरा बैच शुरू हो रहा है, सारे लर्नर्स जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। दूसरी बात, जो UPTET, CTET, State TET के बच्चे हैं उनके सामने ये फीस आपका स्ट्रक्चर है। बाकी आप रेफरल कोड इस्तेमाल करिए Chanchal Live, कॉइन इस्तेमाल करिए, टेन परसेंट तक छूट उससे मिल जाएगी, Chanchal Live से टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा आपको। और जब आप टेस्ट, जब आप Subscription ले लोगे तो आपको सात सौ उनतीस रुपए का एक साल का Subscription मिल जाएगा। उसमें CTET, UPTET, MP TET सब मिल जाएगा। साथ ही साथ जितने भी मॉक टेस्ट हैं वो मॉक टेस्ट आपको फ्री में मिल जाएंगे। And most important, and most important कि जो DSSSB, super TET, KVS, APS की जो व्यवस्था है, है ना, इसका जो प्लान है ये प्लान है। बाकी Chanchal Live रेफरल कोड का इस्तेमाल कीजिए, टेन परसेंट फीस कम हो जाएगी। कॉइन का इस्तेमाल कीजिए, टेन परसेंट फीस और कम हो जाएगी। एडमिशन लीजिए। उसके अलावा जितनी भी मॉक टेस्ट है वो फ्री मिलेंगे आपको, तो ठीक है। तो ये सारी बातें हैं, ये सारी व्यवस्था है, ठीक है। आप बाकी बहुत सारे बैचेस लॉन्च हो गए हैं। केवीएस का बैच अट्ठाईस जुलाई से लॉन्च हो गया है, एमपी टेट का बैच लॉन्च हो गया है आपका, ठीक है, इकतीस जुलाई से। UPTET का मेरा बैच शुरू हो गया आज चार तारीख का, दस तारीख से दस बजे शुरू हो रहा है। तो तमाम बैचेस चल रहे हैं, तमाम चीज़ें आपको मिल रही हैं, तो go and get a subscription and मेरे क्लास में आइए शाम को 10 पीएम पे, ठीक है। All the best and session को लाइक जरूर कर दीजिएगा। बाकी मिलते हैं कल शाम को 7 बजे Unacademy Shiksha पे। Let's crack it. Thank you, bye bye.